Hey guys, welcome और welcome back to my channel. It's me Shruti Mishra. So guys, आज का रिव्यू होने वाला है एक न्यू लॉन्च प्रोडक्ट के बारे में। इसको लॉन्च हुए सिर्फ छः महीने हुए होंगे और कुछ दिन मैं इसको यूज़ करने के बाद शेयर करूँगी इसका नॉन sponsored वाटर गर्ल का cream aloe vera and vitamin E के साथ आती है ये क्रीम। इसमें guys lotion and cream launch हुआ है और आज हम बात करेंगे इसकी क्रीम के बारे में। लोशन मैं यूज़ कर रही हूँ लेकिन उसका अलग से रिव्यू शेयर करूँगी जब मैं उसको मैक्सिमम टाइम दे दूँगी तब। सो गाइज़, इसमें आज इस वीडियो में मैं शेयर करूँगी इसको यूज़ करने का तरीका और शो करूँगी डेमो। सो वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करना। सो गाइज़, अगर बात करें इसकी पैकेजिंग के बारे में तो ये आती है प्लास्टिक टब में और टब में पूरी प्रोडक्ट की डिटेल मिल जाएगी। अंदर आपको मिल जाएगा इस तरीके का ओपनिंग। गाइज, साथ में मिलता है आपको कार्डबोर्ड बॉक्स भी। की कंडीशन आते टाइम ही बहुत ज़्यादा ख़राब थी और ये इस तरीके का हो गया है जब से मेरे पास पड़ा हुआ है। तो मैं इसको रख लिया था क्योंकि इसमें प्रोडक्ट की डिटेल मुझे रीड करनी थी, सो इसलिए। बाकी इसका कार्डबोर्ड बॉक्स बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, लेकिन अंदर जो टब मिलता है वो काफ़ी अच्छा प्लास्टिक में है और जिस हिसाब से इसका प्राइस रेंज उस हिसाब से पैकेजिंग भी ठीक है। अब ग्राम प्रोडक्ट क्वान्टिटी के साथ और इसका प्राइस है नाइन्टी नाइन रुपीज़। आफ्टर डिस्काउंट ये नाइन्टी रुपीज़ की मिल जाएगी। ईजिली अवेलेबल है नायका में। बाकी आप इसको कॉस्मेटिक स्टोर्स में चेक कर सकते हैं। लेयर्स के जो प्रोडक्ट हैं वो ईजिली अवेलेबल रहते हैं कॉस्मेटिक स्टोर्स में। अगर अब बात करूँ मैं इसकी कंसिस्टेंसी के बारे में, कंसिस्टेंसी है बहुत ज़्यादा ना रनी है ना बहुत हैवी वाली थिक नहीं है, लेकिन मैं इसको थिक मॉइस्चराइज लेकिन ये जो है बहुत ज़्यादा थिक वाला कोल्ड क्रीम नहीं है, लेकिन इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो अच्छी है, ब्लेंड हो जाती है एक मीडियम कंसिस्टेंसी में, ना बहुत ज़्यादा चिपचिपी, बहुत ज़्यादा ना लाइट और ना रनी। और ये इस तरीके से स्किन में ब्लेंड हो जाती है। बहुत ज़्यादा हैवी चिपचिप वाली क्रीम ये नहीं है और आप देख सकते हैं कि ये एक अच्छा सा ग्लो स्किन में देती है और जो नॉन स्टिकी फिनिश होती है वो उस तरीके की देती है। और फ्रेगनेंस जो है गाइज, इस तरीके की फ्रेगनेंस मैंने निविया के प्रोडक्ट से स्मेल करी है, उस तरीके की ये भीनी टाइप की महक है, बहुत हैवी वाली फ्रेगनेंस नहीं आती है। सो गाइज़, अब आते हैं इसके इंग्रेडिएंट के बारे में। इसे मेंशन करी है कि गाइज़ इसमें एक्वा है, लाइट लिक्विड पैराफिन है, ग्लिसरीन है, सिट्राइल अल्कोहल है, ग्लाइकोल मोनोस्ट्रेट है, सिट्राइल अल्कोहल है एंड गाइज इसमें स्टेरिक एसिड है, अल्कोहल है, डायमिथोन है, एलोवेरा एक्सट्रैक्ट है, आइसोप्रोपिलीन माइस्ट्रेट है, जोजोबा ऑयल है, शिया बटर है, इसमें मिथाइल पैराबेन है, कार्बोमर है, लैक्टिक एसिड है, सोडियम प्रोपिलीन पैराबेन है। तो गाइज़ ये कोई हर्बल इंग्रेडिएंट से बना हुआ प्रोडक्ट नहीं है, इसमें बहुत सारे केमिकल हैं, इसमें पैरा पैराबेन है, प्रोपिलीन पैराबेन है। तो ये हर्बल इंग्रेडिएंट से बना प्रोडक्ट नहीं है। बाकी इंग्रेडिएंट का स्नैप स्क्रीन में मिल जाएगा, आप पॉज करके चेक कर सकते हैं। के बारे में तो गाइज इसका कोई एज सच क्लेम नहीं है। ये एक मॉइस्चराइजिंग क्रीम है, मतलब कि फेस को मॉइस्चराइज या बॉडी को मॉइस्चराइज करने में मदद करती है। कोई ट्रीटमेंट बेस ये क्रीम नहीं है जो इस एक्सेस में कुछ हेल्प करे, बस ये स्किन के हाइड्रेशन को मेंटेन करने में मदद करती है। गाइस इसको यूज़ करने का तरीका आप डॉट करके अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हो, हैंड बॉडी में भी अप्लाई कर सकते हो। इस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। गाइस अगर बात करें इसके रिजल्ट के बारे में, फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस ये जो क्रीम है आप देख सकते हैं बिफोर एंड आफ्टर फेस को, उसमें इसने कोई ऐसा एज सच कोई फेस को चिपचिप नहीं बनाया, ना ही ये फेस को एकदम से कोई ब्राइटन कर देता है। ये फेस को एक मॉइस्चराइज करता है जैसे कि एक नॉर्मल मॉइस्चराइज़र करते हैं। जो मॉइस्चराइजेशन लेवल है बहुत हैवी वाला नहीं है जो एक्सेस ड्राई स्किन पे वर्क करे। ये एक नॉर्मल जैसे कि ऑयली और कॉम्बिनेशन स्किन वाले विंटर्स में यूज़ करेंगे तो ये मॉइस्चराइज़ करेगा। लेकिन गाइस इसमें पैराबेन है, इसमें पैराबेन है, फिन है, तो मतलब इसमें बहुत सारे केमिकल है, तो जिनको इस केमिकल से प्रॉब्लम ना हो वो इस प्रोडक्ट को ट्राई दे सकते हैं। बाकी जो हर्बल इंग्रेडिएंट से बने हुए प्रोडक्ट पसंद करते हैं उनके लिए शायद ये प्रोडक्ट उतने अच्छे से वर्क नहीं करेगा। और अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आपको ये क्वान्टिटी में थोड़ा ज़्यादा लगेगा। बाकी ऑयली स्किन वाले इसको थोड़ा सा यूज़ कर सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन है तो उसका लोशन अवेलेबल है, आप लोशन यूज़ कर सकते हो। एक नॉर्मल मॉइस्चराइज़र है, कुछ ज़्यादा इससे आप उम्मीदें ना लगाइए। फेस को अच्छे से बस मॉइस्चराइज़ करने में मदद करता है और ना ही ये मैंने इसको यूज़ किया ये फेस को ब्लैक नहीं बनाता जो ज़्यादातर मॉइस्चराइज़र कर देते हैं उस तरीके का रिजल्ट नहीं देता। बस आप क्वांटिटी मेंटेन रखिए तो ये आपके फेस को ब्लैक और डल नहीं करेगा। बाकी गाइज़ ये मैं अगर कोई यूज़ करना ही चाहता है तो एक कॉम्बिनेशन और ऑयली स्किन वाला इसको यूज़ कर सकता है। बाकी कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करने से पहले पैच टेस्ट ज़रूर कर लें। जब आपको प्रोडक्ट सूट करे तभी आप यूज़ करें, क्योंकि हर स्किन अलग होती है, मेरी स्किन अलग है, आपकी स्किन अलग है, तो हर प्रोडक्ट अलग तरीके से वर्क करता है। सो गाइस मैंने सारे पॉइंट कवर अप करने की कोशिश की, उसके बावजूद अगर आपको कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। सो गाइस चलिए मिलते हैं ना वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक रखिए आप अपना अपने परिवार का ख्याल। Take care.